मूवी की शुरुआत होती है एक स्पेसशिप को दिखाने से। स्पेसशिप के अंदर जो पूरी रिसर्च टीम है वो सारे Passengers 90 साल के बाद अपनी नींद से जागेंगे। इस स्पेसशिप का मिशन ये था कि वो इस पूरी टीम को जमीन जैसे दूसरे प्लेनेट पर पहुंचाए, जिसमें उसे अभी भी 90 साल का सफर तय करना है। अब इतने लंबे सफर के दौरान इंसानों की उम्र ना बढ़े, इसलिए पूरी टीम को अलग-अलग खास किस्म की मशीन्स में रखा गया था, जिन्हें स्लीपिंग चैम्बर्स कहा जाता है, जिनमें सभी इंसान लंबी नींद में सोए हुए थे। इन मशीन्स का काम यह था कि वो इंसानों के शरीर को 90 साल तक महफूज कर करके रखेगी। उनकी नींद भी तभी खुलेगी जब वो दूसरे प्लेनेट पर पहुंच जाएंगे। वो आगे बढ़ ही रहे होते हैं कि तभी सामने कई सारे एस्टेरॉयड आ जाते हैं, यानी चट्टानों के टूटे हुए टुकड़े, जो वो स्पेसशिप से टकरा जाते हैं। पर यह स्पेसशिप काफी एडवांस यानी मजबूत था। एस्टेरॉयड की टकराने से इसका रिपेयरिंग सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है, जिससे हालांकि स्पेसशिप में कुछ खराबी तो आई थी, लेकिन वो खुद को खुद बिल्कुल ठीक कर लेती है। ऐसा होने से स्पेसशिप बंद हुई और अगले ही पल रीस्टार्ट हो जाती है। पर इस टक्कर की वजह से एक पैसेंजर के स्लीपिंग चैम्बर की लाइट ऑन हो गई थी। देखते ही देखते उसका चैम्बर खराब हो गया, उसके पूरे शरीर से मशीन्स हटने लगी। स्पेसशिप अपना 30 साल का सफर पूरा कर चुका था और अब वो अपने 30 साल की गहरी नींद से जाग जाता है। इसका नाम होता है जिम। वो उठकर आगे बढ़ा। अब पहले तो उसे काफी चक्कर आ रहे थे, लेकिन कुछ ही देर में वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। अब जिम उस, उस हॉल में जाता है जहां सफर खत्म करने के बाद सारे Passengers को जमा होना था, क्योंकि यहां इनकी तब मीटिंग होने वाली थी। मगर जाहिर तौर पर उसने देखा कि इस हॉल में कोई भी नहीं है। वो पूरे स्पेसशिप में बाकी सभी Passengers को ढूंढने लगा, लेकिन उसे अपने अलावा वहां कोई भी नहीं मिला। वो कंट्रोल रूम में मदद मांगने के लिए जाने लगा, पर उसका दरवाजा लॉक था। इसे कंट्रोल रूम के मेंबर की आईडी से ही खोला जा सकता था या फिर टीम के हेड की। इसलिए अब जिम सिस्टम से ही अपनी लोकेशंस की डिटेल निकलवाता है ताकि वो पता कर सके कि इस वक्त स्पेसशिप कहाँ है। जहां उसे पता चल गया था कि अभी वो अपनी मंजिल यानी कि उस प्लेनेट से 90 साल की दूरी पर है, यानी कि वो 90 साल पहले ही जाकर अपने स्लीपिंग चैम्बर से एक्टिवेट हो गया है। अब इसे सुनकर काफी मायूस हो जाता है, वो वहां से जाने लगता है। मगर तभी उसकी नजर सामने गई, उसे लगा कि वहां कोई इंसान है, तो जिम उसकी तरफ जाने लगा, जहां उसे पता चलता है कि वो इंसान नहीं बल्कि इंसानी शक्ल वाला एक रोबोट है। अब जिम को वहां एक औजार मिलता है जिसकी मदद से वो अपनी स्लीपिंग चैम्बर को ठीक करने की कोशिश करता है, मगर इस चीज में भी वो नाकाम रहता है। इसके बाद जिम कंट्रोल रूम में जाने की कोशिश भी करता है, उन सारे औजारों से दरवाजों को काटने की कोशिश करता है, मगर वो इतना मजबूत दरवाजा था कि उसे कुछ भी करना नामुमकिन था। आगे बढ़कर जिम ने देखा कि अब स्पेसशिप के बाकी फंक्शंस में भी खराबी आ रही है, मगर वो इन चीजों को नजरअंदाज करके रोबोट के पास जाकर बैठ गया। उससे कहने लगा कि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं हमेशा के लिए इस स्पेसशिप में फंस जाऊंगा, कोई मेरी मदद को नहीं आएगा, मैं अकेला ही मर जाऊंगा। इतना ये सुनकर रोबोट कहता है कि इंसानों की यही तो खामियां हैं, उन्हें हमेशा वो चाहिए होता है जो उन्हें पसंद हो और जो उनके पास ना हो, और उस चीज के साथ खुश रहना चाहिए जो उस-, आपके पास है। उसकी ये बातें कहीं ना कहीं जिम पर असर कर जाती हैं, इसलिए स्पेसशिप में जो भी था वो उनसे फायदा उठाने लगा, खुशी-खुशी आगे अपनी जिंदगी जीने लगा। स्पेसशिप में करने को, खेलने को बहुत कुछ था, तब तो सब करके ही जिम अपना वक्त गुजारता है। तभी उसका एक बार पैर फिसल गया, वो नीचे गिर जाता है। अचानक उसकी नज़र एक स्लीपिंग चैम्बर पर गई जिसके अंदर एक लड़की लेटी हुई थी, जिसका नाम होता है अरोड़ा। और जब ये लोग जमीन पर थे तो वहां जिम अरोड़ा को पसंद करता था, इसलिए अब वो वीडियो में उसका इंटरव्यू देख देख कर अपना टाइम गुजारता था। अब उसके दिमाग में ये आता है कि अरोड़ा को भी नींद से टाइम से पहले जगा दिया जाए तो। अब वो जानता था कि यह करना गलत है, मगर आखिर में वो इस फैसले पर पहुंचता है कि मैं अरोड़ा को नींद से जगाऊंगा। कब क्योंकि उसके बाल और शेव काफ़ी बढ़ गए थे तो वो अपने बाल कटिंग करने लगता है, जिसके बाद अपने औजारों वाला बॉक्स लेकर अरोड़ा के चैम्बर के पास आ जाता है। वो एक औजार से उसके चैम्बर के सिस्टम को करंट देता है। ऐसा करने से चैम्बर खराब तो हुआ और फिर खुल जाता है, मगर इससे पहले उसकी आंखें खुलती वो अपने पास जिम को देखती है। वो अपना औजारों वाला बॉक्स लेकर भाग जाता है, सभी औजार किसी जगह पर छुपा देता है ताकि अरोड़ा को ये बात ना पता चल सके कि उसके साथ ऐसा उसने किया है। जिसके बाद अरोड़ा अपनी नींद से जागकर आगे बढ़ती है और अब दोनों का आमना सामना हुआ। तो अरोड़ा उससे पूछती है कि टीम के बाकी लोग कहां पर हैं, कोई नजर नहीं आ रहा। पर इस पर जिम उसे बता देता है कि तुम्हारा और मेरा स्लीपिंग चैम्बर खराब हुआ है। साथ ही वो घबरा रही थी, इसलिए वहां जाकर देखती है कि जहां सबके चैम्बर्स रखे हुए थे। वो देख लेती है कि जिम सही कह रहा है। ये देखकर अरोड़ा कंट्रोल से बाहर हो जाती है। तब जिम उसे संभालता है। वो कहने लगा कि अभी तुम आराम करो, इस बारे में हम कल बात करेंगे। अगले दिन दिखाया गया कि अरोड़ा मशीन से अपना खाना लेती है, जहां मशीन ने उसे ढेर सारे अलग-अलग तरह का खाना दिया, क्योंकि वो गोल्ड क्लास की पैसेंजर थी, हमेशा अलग-अलग चीजें खाया करती थी। अब उसे पता चला कि जिम इतने सालों से एक ही तरह का खाना खा रहा है, तो वो अपनी आईडी से जिम को भी गोल्ड क्लास का खाना निकाल कर देती है। अब अरोड़ा भी कंट्रोल रूम का दरवाजा तोड़ने की कोशिश करती है, मगर वो ऐसा नहीं कर पाती, जो देखकर अब अरोड़ा को भी यही लगने लगता है कि हम यहाँ पर फंस गए हैं। तो अब वो अपनी किताब लिखकर उसे पूरा करने का फैसला करती है। जिसके बाद अरोड़ा उससे पूछती है कि यहाँ पर करने का कुछ है। इस पर जिम कहता है कि हाँ, आप डांस कर सकते हैं, खेल सकते हैं और भी कई सारी चीजें कर सकते हैं। अब इसके बाद ये लोग डांस को चुनते हैं। एआई सिस्टम इन्हें डांस करना सिखाता है, जिससे ये लोग एंजॉय करने लगते हैं। खूब इन्होंने डांस किया, दोनों ही काफी खुश थे। ये लोग स्पेस की सैर भी करते हैं, इन्हें बहुत मजा आया करता था और धीरे धीरे इनकी दोस्ती हो जाती है। दिखाया जाता है कि स्पेसशिप अब एक काफी बड़े तारे के पास से गुजरता है जो बहुत चमकदार था, इसलिए काफी खूबसूरत लग रहा था। उसके अंदर से चिंगारियों जैसी आग निकलती है। अब अगले दिन अरोड़ा, जिम और तीनों मिलकर अरोड़ा की बर्थडे पार्टी मनाते हैं। यहाँ जिम उसे अंगूठी गिफ्ट करना चाहता था ताकि वो बता सके कि मैं तुम्हें पसंद करता हूं, मगर बातों ही बातों में रोबोट के मुंह से निकल जाता है कि अरोड़ा तुम्हें स्लीपिंग चैम्बर से जिम ने निकाला है, ना कि तुम्हारे चैम्बर में खराबी आई थी। ये जानकर अरोड़ा काफी दुखी हो गई, वो बहुत ज्यादा रोने लगती है क्योंकि जिस पर उसने सबसे ज्यादा भरोसा किया उसने उसे धोखा दिया था। वो जिम से इतना नाराज हो गई कि वो बात करना ही छोड़ देती है। उसे इतना गुस्सा आ रहा था कि एक रात जब जिम सो रहा था तो अरोड़ा उसके पास आकर मुक्कों से उसे बहुत मारती है, फिर जान से मारने वाली थी लेकिन किसी तरह खुद पर काबू पा लेती है। जिसके अगले दिन जिम ये कबूल कर लेता है कि हाँ, मुझसे गलती हुई है, मैंने ही तुम्हें स्लीपिंग चैम्बर से जगाया था, मुझे माफ कर देना, क्योंकि इसके अलावा मेरे पास और कोई चारा ही नहीं था। एक साल अकेले रहने की वजह से मैं जैसे पागल हो गया था। लेकिन अब भी अरोड़ा उसकी एक नहीं सुनती, उस पर काफी चिल्लाती है। अगले दिन जब वो लिफ्ट में था तो अचानक खराबी होने की वजह से लिफ्ट बंद हो जाती है। वो रुक गई तो अब जिम बाहर नहीं आ सकता था, तो अब वो हाथों की मदद से जैसे तैसे लिफ्ट को खोलकर बाहर आने लगता है। दूसरी तरफ जब अरोड़ा भी मशीन से खाना लेती है तो मशीन में खराबी आ गई थी, क्योंकि वो बहुत सारा खाना अरोड़ा के ऊपर फेंक देती है। ये देख दोनों को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर ये हो क्या रहा है। वो इस बारे में सोच ही रहे थे कि तभी इन्हें किसी इंसान की आवाज आई। जब ये चेक करने आगे बढ़े तो देखते हैं कि इनकी टीम का हेड भी अपने स्लीपिंग चैम्बर से जाग गया है। हेड को भी खराबी का पता चल गया था, इसलिए वो अपनी आईडी से कंट्रोल रूम का दरवाजा खोलकर अंदर जाता है ताकि चेक कर सके कि और कौन-कौन सी खराबियां हैं, मगर उसे कुछ भी पता नहीं चल पाता। तो ये लोग फैसला करते हैं कि स्पेसशिप में होने वाली खराबी को हम खुद ही चेक करेंगे। तीनों जब आगे बढ़े तो इन पर एक रोबोट गिर जाता है। वो जमीन पर गिरकर टूट गया था। ये देखकर हेड बताता है कि ये पंद्रहवां रोबोट है जो खराब होकर टूट गया। अब हेड अरोरा की स्लीपिंग चैम्बर को जाकर चेक करता है। अब उसे पता चल गया था कि इसे जिम ने खराब करके खोला है। हेड उसे कुछ भी नहीं कहता, क्योंकि उसे भी इस बात का पता था कि एक साल इंसान वाकई अकेला रहकर पागल हो सकता है। अब अचानक ही हेड की तबीयत खराब होने लगती है। वो अब अपने कमरे में आया तो देखता है कि उसके मुंह से खून आ रहा है। अब एक रात स्पेसशिप की लाइट अपने आप ही चली जाती है, जिस वजह से इस जगह की ग्रेविटी पूरी तरह से बंद हो गई, जिससे ये लोग हवा में उड़ने लगते हैं। अरोड़ा जो पूल में थी, लाइट बंद होने की वजह से काफी बड़े पानी के बबल में आकर फंस गई थी। वो बाहर नहीं निकल सकती थी, तो अंदर रहकर उसका दम घुटने लगा। उसकी हालत खराब होने लगी, पर इससे पहले उसकी जान चली जाती, स्पेसशिप फिर से रीस्टार्ट हो जाता है क्योंकि बिजली वापस आ गई थी। ऐसा होते ही अरोड़ा भी पुल से बाहर आ गई थी और जिम जो उड़ रहा था वापस अपने बेड पर आ जाता है। जिसके बाद ये तीनों खराबियां एआई सिस्टम में देखने लगते हैं तो इन्हें पता चलता है कि शिप में तो बहुत सारी खराबियां हैं। अब ये लोग पावर सप्लाई वाले एरिया में आए थे जहां बिजली की पूरी स्टोरेज थी, पर यहां आकर हेड बेहोश हो जाता है। अब उसके शरीर को जब पूरा स्कैन किया गया तो पता चला कि हेड को तो 612 बीमारियां हैं, जिस वजह से धीरे धीरे उसके टिश्यूज खत्म हो रहे हैं, यानी कुछ ही टाइम में वो मर जाएंगे। अपने बारे में सब जानकर हेड बहुत ज्यादा दुखी हो गए थे। वो इन दोनों को आपस में बिठाकर कहते हैं कि मेरी बात सुनो, मेरे बाद एक दूसरे का ख्याल रखना और प्यार से रहना। वो इन्हें अपनी आईडी भी दे देता है ताकि ये यहां पर रुक कर कुछ भी कर सकें। और बस इसी के साथ उस बेचारे की मौत हो जाती है। उसकी लाश को वहीं छोड़कर जिम और अरोड़ा शिप की खराबी को ठीक करने के लिए आगे बढ़े, मगर तभी अचानक एक ऐसी खराबी आई कि ये दोनों और आसपास की हर चीज हवा में उड़ जाती है। रोबोट में भी ऐसी गड़बड़ी आ गई थी कि वो खुद को ही नुकसान पहुंचा रहा था। ये देखकर अरोड़ा जल्दी से जल्दी उसके पास गई और उसके सिस्टम को ही बंद कर देती है, जिसके बाद वो दोनों एक बार फिर आगे बढ़ के स्पेसशिप के सारे हिस्सों को बदलने लगते हैं। ऐसा करने के बाद वो पावर सप्लाई रूम के बाहर आ गए थे। इन्होंने दरवाजा खोला तो अंदर एक काफी बड़ा सुराग था, जिसकी तरफ ये ये दोनों खींचने लगते हैं, मगर ये खुद को कंट्रोल करके उस सुराग को बंद कर देते हैं। खुद को संभालने के बाद इन्होंने देखा कि शिप में उस जैसे और भी कई सुराग हैं।
और अब जब ये मेन पावर सप्लाई के सिस्टम के पास आए तो इन्हें पता लगा कि बिजली का पूरा सिस्टम खराब हो गया है, इसलिए वो जल्दी से जल्दी सभी हिस्सों को बदलने लगते हैं। मगर खराबी की वजह से स्पेसशिप में हीट यानी गर्मी इकट्ठा होने लगती है, जिसे बाहर निकालने के लिए इन्होंने लीवर खींचा, पर गेट खुलता ही नहीं। और अब अगर जल्दी हीट को बाहर ना निकाला गया तो यहाँ धमाका हो जाएगा। ये देखकर जिम अब खुद ही सूट पहनकर बाहर आया और उस तरफ जाने लगता है जहां से हीट को बाहर निकलना था। शिप के अंदर का टेम्परेचर काफी बढ़ गया था, हर चीज तेज गर्म हो जाती है। उस जगह पर आकर जिम बाहर से लीवर खींचता है जिससे वो दरवाजा खुल गया, मगर जैसे उसने लीवर छोड़ा दरवाजा फिर से बंद हो जाता है। ये देखकर जिम समझ गया कि अगर दरवाजे को खुला रखना है तो लीवर को पकड़े रहना होगा। लेकिन यहाँ एक परेशानी ये थी कि जब हीट इस रास्ते से निकलेगी तो वो जिम को की भी शरीर को छूकर जाएगी, तो इस तरह उसकी जान भी जा सकती है। लेकिन वो फिर भी रिस्क लेकर लीवर खींचता है, इससे दरवाजा खुल जाता है। ऐसा करने के बाद वो अरोड़ा को कहता है कि जल्दी से लीवर खींचो ताकि हीट बाहर निकल सके, मगर वो ऐसा करने से मना कर देती है क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि जिम को कुछ भी हो। पर क्योंकि स्पेसशिप का टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ता जा रहा था, इसलिए ना चाहते हुए भी अरोड़ा को लीवर खींचना पड़ता है। ऐसा होने से सारी हीट जिम को छूते हुए बाहर निकलने लगती है, पर तभी जिम का पैर फिसल गया और वो नीचे की तरफ इतनी जोर से जाने लगा कि उसके शरीर से जो सेफ्टी तार लगी हुई थी वो टूट जाती है। अब शिप तो ठीक हो गया, लेकिन जिम अभी भी स्पेस में ही था। उसके सूट में छेद हो गया था और अब वो स्पेसशिप से दूर हो रहा था। अब उसे बचाने के लिए अरोड़ा भी सूट पहनकर बाहर आती है। हालांकि जिम उसे दिख तो रहा था, लेकिन वो उससे काफी दूर था, मगर फिर भी अरोड़ा उस तक पहुंचने की कोशिश करती है। दोनों ने एक दूसरे का हाथ भी पकड़ लिया, लेकिन हाथ फिसलने की वजह से एक बार फिर वो अलग-अलग हो गए। ये देखकर अरोड़ा रोने लगी क्योंकि उसे लग रहा था कि जिम को उसने खो दिया है। लेकिन तभी वो उस तार को देख लेती है जो जिम के साथ जुड़ी हुई थी। जल्दी से जल्दी इस तार को पकड़ के वो उसे अपनी तरफ कर लेती है, जिसके बाद उस स्पेसशिप में ले आई थी। अब जिम का सूट जल गया था, काफी देर तक स्पेस में रहने की वजह से उसकी हालत काफी खराब हो जाती है, जो देखकर अरोड़ा काफी डर गई। उसका सूट उतार कर उसे मेडिकल मशीन में डाल देती है और वो मशीन को सारी की सारी कमांड एक साथ दे देती है। ऐसा होते ही मशीन एक साथ जिम का इलाज करने लगती है, मगर उसकी हालत में जरा भी बदलाव नहीं आता। मगर खुशकिस्मती से कुछ ही देर में जिम की आंखें खुल जाती हैं, जो देखकर अरोड़ा बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। जिम की हालत बेहतर होते ही ये दोनों पूरे स्पेसशिप को ठीक कर देते हैं, जिसके बाद इज्जत के तौर पर हेड की लाश को कपड़े पहनाकर उसके बैजेस लगाते हैं और उसे स्पेसशिप में छोड़ देते हैं। अब जिम को एक और स्लीपिंग चैम्बर मिलता है जो बिल्कुल ठीक था। उसमें इन दोनों में से कोई एक जाकर सो सकता था, इसलिए वो अरोड़ा को कहता है कि तुम वापस जो जाकर इसमें लेट जाओ, फिर नब्बे साल के बाद ही जागना, जहां तुम्हारी आंख खुलने पर तुम्हारे सामने वो दूसरा प्लेनेट होगा। मगर अरोड़ा उसे ऐसा करने से मना कर देती है। वो कहती है कि नहीं, मैं तुम्हें अकेला छोड़ के नहीं जाऊंगी, हम साथ मिलकर रहेंगे, जो भी अंजाम होगा मैं उसके लिए तैयार हूं। ये कुछ और साल यहाँ गुजारते हैं, जहां एक दिन जिम अरोड़ा को वो अंगूठी दे ही देता है, जो पहनकर वो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। और अब इसके बाद हम सीधा पूरे नब्बे साल के बाद का वक्त देखते हैं, जहां वो स्पेसशिप आखिरकार उस प्लेनेट तक पहुंच गया था, यानी अपनी मंजिल तक। ऐसा होते ही सभी मेंबर्स नींद से जाग जाते हैं, पर जब ये स्पेसशिप से उतरने लगते हैं तो इन्होंने देखा कि पूरे स्पेसशिप में पेड़ पौधे उगे हुए हैं जो अरोड़ा और जिम ने उगाए थे, पर क्योंकि इतने साल गुजर गए उनकी अब मौत हो गई थी।
मगर उन्हें काफ़ी सारे अच्छे कामों में से ये भी किया कि स्पेसशिप को ठीक कर दिया, तभी ये लोग अपनी अपनी मंजिल तक पहुंच पाए। और इसी के साथ ये कहानी भी यहीं पर ख़त्म हो जाती है।